नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, मैं आईसीडीएस वर्कर प्रभा सिंह आपका आपके अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। बहनों, आज हम जानेंगे 21 दिसंबर दिन गुरुवार को आंगनबाड़ी केंद्र पर होने वाली ईसीसीई गतिविधि के विषय में। सबसे पहले बहनों, हम अपना केंद्र खोलेंगे, वहाँ की साफ सफाई करेंगे और बच्चों का स्वागत करेंगे, नाम टैग की गतिविधि कराएंगे। नाम टैग में हमें बच्चों का जो हमने कार्ड बना के रखा है, आई कार्ड, वो बच्चों को दिखाएंगे और उनसे उनका नाम पहचानने के लिए बोलेंगे। उसके बाद हम करेंगे स्वच्छता की जांच। कैलेंडर गतिविधि में हमें बच्चों को दिन तारीख का रिवीजन कराना है। उसके बाद बहनों हम चलेंगे दिन के प्रथम चक्र की तरफ। प्रथम चक्र का समय होता है तीस मिनट का और एक थीम आधारित चर्चा होती है। तो आज की थीम आधारित चर्चा का विषय है बहनों, गर्मी से बचने के लिए हम क्या करते हैं। हम बच्चों से चर्चा करेंगे कि गर्मी से बचने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे पंखा, कूलर, ठंडी हवा में पेड़ के नीचे बैठते हैं, ये सब चीज़ें हम बच्चों से चर्चा करेंगे। उसके बाद आता है हमारा द्वितीय चरण, जो कि एक घंटे का होता है बहनों, और इस चरण का नाम होता है निर्देशित गतिविधि और स्वतंत्र खेल। इस गतिविधि के अंतर्गत हम तीन से पाँच वर्ष और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को दो ग्रुप में अलग-अलग बांट लेंगे, जिसमें हम तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को स्वतंत्र खेल करने के लिए बोल देंगे और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को चिकने खुरदरे का पहचान कराना स्पर्श बोर्ड के द्वारा हम इनको सिखाएंगे बहनों, चिकना और खुरदरे का ज्ञान करना। उसके बाद इन बच्चों को हम स्वतंत्र खेल करने के लिए छोड़ देंगे और जो बच्चे हमारे तीन से पाँच वर्ष के स्वतंत्र खेल खेल रहे थे, हम उनको रंगों से पैटर्न बनाना दूसरा स्तर सिखाएंगे आज। उसके बाद बहनों आता है हमारा तीसरा चक्र, जो है अंदर व बाहर का खेल, जिसमें आज बच्चों को मेंढक दौड़ कराना है। हम सारे बच्चों को इकट्ठा कर लेंगे, तीन से पाँच और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को, और बच्चों को मेंढक दौड़ करना सिखाएंगे। अब आता है हमारा चौथा चक्र, जो है विद्यालय प्रस्तुति एवं रचनात्मक कार्य, जिसमें बच्चों के शारीरिक और बौद्धिक विकास के लिए गतिविधि कराई जाती है। इसमें भी हम तीन से पाँच वर्ष और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को दो ग्रुप में करेंगे। उसके बाद हमें तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को रचनात्मक ओरिगामी का गेम कराना है, जिसमें होते हैं ओरिगामी बहनों, जिसमें कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़े करके एक चित्र बना देंगे हम। उसमें बच्चे छोटे-छोटे टुकड़ों को चिपकाएंगे और कागज़ को मोड़ मोड़ करके, फोल्ड करके विभिन्न आकार की चीज़ों को बनाना सीखेंगे। उसके बाद पाँच से छः वर्ष के बच्चों को अंग्रेजी अक्षरों को लिखना सिखाएंगे बिंदुओं के माध्यम से। बहनों, हम स्लेट पर या कॉपी पर बिंदु बिंदु बिंदुओं को बनाएंगे, पॉइंट पॉइंट कर देंगे और उसमें बच्चों को A B C D E F G आदि लिखना बच्चों को हम लिखना सिखाएंगे। लिखना क्या, एक तरह से हम बिंदु बिंदु कर देंगे तो बिंदुओं को बच्चे जोड़ जोड़ कर बहुत अच्छी तरह से ए बी सी डी लिखना सीख जाएंगे। उसके बाद आता है हमारा अंतिम और पांचवा चक्र, जिस जो कि ये कहानी व कविता का समय। तो बहनों, आज है हिंदी भावगीत कविता, जिस जो है कि बारिश जब जब हो जोरदार, जिसका नाम है बारिश जब हो जोरदार। तो ये बच्चों को पोयम करानी है। आज की गतिविधि में बहनों इतना ही। हाँ, एक बात और आपसे कहनी है कि अगर आपने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और अपने प्यारे प्यारे सुझाव हमें कमेंट द्वारा ज़रूर दें और हमारी और आंगनबाड़ी बहनों को इस वीडियो का फ़ायदा हो सके इसलिए शेयर ज़रूर करें। फ़ायदा मतलब उन्हें पता भी हो जाता है कि अगले दिन कौन सी गतिविधि हमें केंद्र पर करानी होती है और उन गतिविधियों को अपनी दैनिक डायरी में बहुत ही आसानी से बिना किसी दिक्कत के लिख पाती हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाबा बद्रीनाथ कृपा आप सब पर बनी रहे। नमस्कार बहनों।